सभी पार्टी के वरिष्ट नेतागर्ण और पेडिया के मेरे दोस्तों और पार्लमेंट के सभी सदश्चमित्रों पहला तो मैं सभी पार्टी के नेताओं को जो हमारे फ्लोर लीडर्स हैं लोकसभा में राजसभा में और इंपोर्टेंट लीडर्स भी जो है उनका मैं सुक्रिया अदा करता हूं धन्यवाद देता हूं कि उन्होंने कल जोरदार तरीके से हमारा समर्तन किया राहूल गांदी जी का जो डिफेमेशन केस में डिस्कॉलिफाइं जो हमारे स्पीकर में किया था उसके बारे में डिमाकरसी की हालत देश में क्या है किस धंग से चल रही है इसके लिए वो सभी पार्टी चिंतित है और उन्होंने राहूल गांदी जी के एक इसके लिए अपनी बात जो बताई इसलिए मैं उनको पुना यहां पर धन्यवाद देना चाहता हूं उनका सुक्रिया अदा करना चाहता हूं भायो दूसरी चीज यह है कि आज हम काले कपड़े के ड्रेस में क्यों आएं कि यह नहीं कि किसी को बताने के लिए नहीं हम यह दिखाना चाहते हैं कि इस देश में डेमोकरसी को मोदी जी एक-एक करके खतम कर रहे हैं एक तो पहले अटॉनमस बॉडी इसको खतम करते हुए आएं दूसरी तरह जो कानूनी तहत लोग चुनाव में जीत के आएं उनको डरा धमका के उन्होंने हर जेगे अपनी सरकार बनाने में गए तीसरी बात जो लोग जुकते नहीं उनको जिकाने के लिए एडी का इस्तमाल सीबी आई का इस्तमाल उन्होंने किया और कर रहे हैं और हर एक चीज़ को अथेंटिसिटी पूछते हैं पार्लमेंट में और राजस्तबा में और जो अथेंटिक तरीके से हमने ये कहा कि देखिए ये जेपीसी का मामला है सभी लोग डिमाइंड कर रहे हैं जो व्यक्ति आदानी जिसकी संपत्ती पहले 3,000 करोड थी उसके बाद उसकी संपत्ती 50,000 करोड बन गई फिर उसके बाद उसकी संपत्ती 2,000 करोड बन गई लेकिन धाई साल में उसकी संपत्ती बारा लाग करोड बन गई ये कैसा बना इसके लिए राहूल गांदी जी ने पार्मेट में चंद प्रशन पूछे पहला प्रशन तो ये पूछा कि मोधी जी आदानी के प्लैम में आप आये थे ये आपके और उनके रिस्ते क्या है दूसरा प्रशन इनका था कि जो आदानी इतना छोटा इंडर्स्रेलिस्ट है उसको इतना बड़ा आपने किया इसका कारण क्या है और तीसरा आप फॉरेन कंट्री जब जा रहे हैं दूसरे मुलकों पे जब जाते हैं उनको प्लेन में लेके जाते हैं कितने बार लेके गए चोटा प्रशने था कि आप जा जा जाते हो उसी वक्त वो भी वहाँ पर आके मिलते हैं उसका कारण क्या है और पांचवी बात ये है कि जब आप वहाँ पर जाते हैं वहाँ के प्राइम मिनिस्टर्स वहाँ के फारेन मिनिस्टर्स वहाँ के कैप्टलिस्ट लोकों के साथ मिलवाते हो ये क्या बात है इन चीज़ों को आप उत्तर दे दो और छोटे से समय पे एक आदमी इतना पैसा कमा सकता है जब देश में 50% लोग अभी भी उनकी इंकम केवाल गरीबी रेखा के नीचे हैं लेकिन ऐसे बड़े लोगों का जो आज संपत्ती बढ़ रहा है इतना फास्ट बढ़ रहा है कोई पर कैपिटा इंकम दूसरों का उतना नहीं बढ़ रहा है इसके लिए जो सवाल किये थे उन सवालों का जवाब वो नहीं दे सके और पूरे पार्टी के निता लोग यहां पर जो जितने भी पार्टी यहां अट्रा पार्टी आजाए एक भी पार्टी मिस नहीं होगा सभी मिलके यही मुद्दा पूछ रहे कि भई आप जॉइंट पार्लमेंट्री कमीट्री बिठा हो उसमें खुल के आएगा सत्यता बाहर आएगी रेकॉर्ड्स देखेंगे और रेकॉर्ड्स चान्पीन करने के बाद जो चीज बाहर आएगी वो सबको मालूम होगा ट्रां माइंड क्यों कर रहे यह भी लोकों को मालूम होगा तो यह जो चीजे हैं उनके फाइल भी जाँच हो गई और आप जैपीसी करने को क्यों डर रहे हों आपका तो मैजोरिटी है तूधर मैजोरिटी है पहुमत है अम तो अलपमत में हैं और मेंबर्स जो बनेंगे जॉइं ज्यादा हो जाएंगे तो डर क्यों बात है किस बात से डर रहे हो इसका मतलब है कि डाल में कुछ काला है इसलिए वो डर रहे हैं और जो लोग डरते हैं कभी ना कभी मरते भी हैं तो इसलिए आज हम एकता दिखाने के लिए सबी लोग एक आये हैं और जो खासकर राहूल गा आए हुआ कि जो उनके उपर केस डाला गया वो मेरे स्टेट का है कोलार का है और कोलार में जो उन्होंने चुनावी भाशन में बात की थी उसको लेकर आप गुजरात में सूरत में केस डालते हो आरे अधे वफेंश कोलार इन करनाटका बात यो सूरत में सूरत आट जुरिश के अगुजरात चुनावी वयू वटने के वह होह को उन्होंने से जुडिशरी बख्यू वांट तो यूज वांट तो डी फेम रहूल गांदी जी दाट्स वाई यू पीपल ट्रांसफर दी केस देर्फोर आम तेली ए कुछ सांट गांट दूनु की है वो सांट गांट क्या है यह बहार आएगा तो इसलिए आज जो एक काला दिन है डेमोक आग डेए शच तीन इवर हैंट अर्लियर पर स्माल इंग धिविए मिशन केस नौट एक सी दिविए अप्सक्राइब तो यह बहांट तो इसलिए प्ट्राइब कर सकते हैं दो मुख साल एक एक दिन भी ओगा आप खर सकते हैं नौट एक सीडिए लेकिन फिर भी आईसा त पराथुनीग गड़बडी में हमारे गावर्मेंट् बीजेपी कीावर्मेंट् मोधी सरकार स्पीकर को बोलके मिनितों में लाइटनिंग स्पीड में उनको डिस्ट्वालीफाई कर दिया क्योंकि वो पार्लमेंट् में नहीं बोलना उनका मुँ बंद करना आदानी के बारे में आवाज नहीं उठाना और ये सारी चीज़े कब हो गई कि जब आदानी के खिलाफ राहूल गांदी जब बोलने लगे आवाज उठाने लगे तब ये मोधी गाउर्मेंट डर गई और दूसरी चीज़ जो राहूल गांदी जी कन्या कुमारी से लेकर कश्मीर तक जो उन्होंने पादयात्रा की और हमारे सभी लोग लाखो लोग जुड़े उनके साथ और जुडने के बाद उनको एक लगा कि ये बहुत बड़ा मुद्दा बनने वाला है और ये हमको बहुत बड़ा चालेंजर है ये समझ के उन्होंने राहूल गांदी को डिस्करेज करने के लिए डराने के लिए वो काम किये हैं हम ना डरेंगे राहूल गांदी जी नहीं डरेंगे और अपोजिशन पार्टी को आप दबाने की कितने भी कोशिश करेंगे अपोजिशन पार्टी दरेगी नहीं, दबेगी नहीं, छुकेगी नहीं, तो ये हमारा इरादा है और इसको आगे भी हम चलाने के लिए कोशिश कर रहें, सब लोग मिल के भी हम ओगे कैसा मोहीम करना, इसके लिए भी हम पूरी कोशिश करेंगे, और फिर आपके पास आएंगे आपको भी धन्यवाद आप लोकों ने जो इस अमारे मोहिम को आपने सपोर्ट किया इसलिए आपको धन्यवाद देते हुए हमारे लीडर्स को बात करने के लिए मैं अपना झाल